हाय फ्रेंड्स फ्रेंड्स गर्मियाँ आ गई है और लू चल रहा है तो हम अब बनाएंगे बेल का शरबत, वो भी तीन तीन फ्लेवर में। तो हम बेल का शरबत बनाने के लिए अब सबसे पहले हम बेल ले लेंगे पका हुआ। आप ठीक से देख लीजिएगा, अगर ऊपर उसका हल्का हल्का पीलापन आए तो यानी कि वो पक गया है। अब मैं बेल को अच्छी तरह से तोड़ लूँगी और तोड़ने के बाद उसके जो भी पल्प्स है उन्हें उन्हें मैं हम बाहर करके और बीज अलग कर दूँगी। और अच्छी तरह से ये देखिए, इसमें बीज बहुत ही चिपचिपा है, बेल का बीज बहुत ही चिपचिपा होता है। ये देखिए, मैं चम्मच की मदद से पल्प्स को सभी इसके पल्प्स को बाहर कर लूँगी और एक बर्तन में निकाल लूँगी। और इसका बीज भी बहुत ही आराम से निकल जाता है, उसे आप सूखा भी निकाल सकते हैं पल्प्स में से ही, या फिर पानी जब डालकर आप घोलेंगे ना तभी निकाल सकते हैं। बेल बहुत बहुत छोटे बड़े बहुत ही अलग-अलग तरीके के भी होते हैं। ये थोड़ा अलग तरीका का बेल है, इसमें इसका बीज बहुत ही ज़्यादा चिपचिपा है, कोई कोई बेल में ज़्यादा चिपचिपा नहीं होता है। और ये देखिए, मैंने बीज बाहर कर लिया है। अब इसमें मैं डाल दूँगी पानी। आपको जितना भी जूस चाहिए, बेल का शरबत चाहिए तो उसे उस हिसाब से आप पानी डाल लीजिए। आपको मीठा चाहिए तो चीनी या भी गुड़ डाल सकते हैं, गुड़ का भी बनता है। और इन सभी को डालकर हाथों से अच्छी तरह से मसल मसल कर सभी बेल को अच्छी तरह से मसल देंगे ताकि ये अच्छी तरह से शरबत बन जाए। और जितने भी इसमें रेशे हैं ना, वो हाथ की मदद से आप अच्छी तरह से निकाल लेंगे। ये देखिए, रेशा हम अच्छी तरह से निकाल लेते हैं और ये शरबत अब हमारा रेडी हो गया है। अब इसमें छोटे छोटे जो अगर रेशे होंगे तो हम एक बड़ी सी छन्नी लेकर इसे छान लेंगे। अगर छन्नी से ना छने तो कोई बात नहीं, आप बिना छाने भी पी सकते हैं, क्योंकि हाथ से ही ज़्यादातर रेशे बाहर आ जाते हैं। तो हम छन्नी की मदद से इसे छान लेंगे। ये देखिए, ऊपर ऊपर में गाढ़ा गाढ़ा इसका जूस बैठ गया है, तो चम्मच की मदद से हम इसे नीचे गिरा लेंगे। अब ये देखिए हमारा शरबत, ये एक तरह का प्लेन सिर्फ चीनी और बेल का शरबत एक रेडी है। अब हम उसको अलग फ्लेवर में और अलग कलर मिलाने के लिए बस मिक्सर जार में हम थोड़ा सा बेल डाल देंगे, थोड़ा सा पुदीना पत्ती और चीनी तो इसमें है ही। मैं इसे बस एक से दो बार घुमा दूंगी और ये देखिए इसका कलर ही चेंज हो गया। ये वाइट वाइट लग रहा है ना कि दूध का है, तो ये दूध का नहीं है, ये बेल का ही शरबत है। इसमें बहुत ही ज़्यादा झाग हो गई है। अब हम बनाएंगे मिल्क शेक, बेल का मिल्क शेक। तो हम दूध ले लेंगे, दूध में हम थोड़ा सा बेल का शरबत डाल देंगे और इसमें थोड़ा सा चीनी ऐड करेंगे, क्योंकि दूध लिए हैं ना तो दूध में चीनी नहीं है और बेल का शरबत उसके हिसाब से ही हम उसमें चीनी डाले थे। तो इसमें हम थोड़ा सा चीनी डालकर और उसे एक दो एक से दो बार हम मिक्सर जार में चला देंगे। और ये देखिए पूरा एकदम झाग वाला बेल का मिल्क शेक रेडी हो गया। हम इसे गार्निश कर देंगे थोड़े से इलायची पाउडर और कटी हुई ड्राई फ्रूट से गार्निश कर देंगे। और ये देखिए हमारा मिल्क शेक, बेल का मिल्क शेक अब रेडी हो गया है।
ये देखिए। तो दोस्तों, मेरी ये बेल की शरबत की रेसिपी आप सभी को अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट और शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। ये देखिए कितनी टेस्टी और कितना सुंदर दिखने वाला बेल का तीन फ्लेवर में बनने वाला शरबत।